हेलो फ्रेंड्स, मैं हरबीर सिंह, कैसे हैं आप सभी? आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। साथियों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीजें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आज की इस मॉर्निंग न्यूज में मैं आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। और उससे पहले आपको बता देता हूं कि हम एक ऐसा क्विज स्टार्ट कर रहे हैं कि इस वीडियो में आपसे एक जीके का क्वेश्चन या कोई भी नॉलेज वाला क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस वीडियो में आपको कमेंट करके वो बताना है। नेक्स्ट वीडियो में उसका आंसर, मतलब जो भी साथियों का करेक्ट आंसर होगा वो आपको बताया जाएगा नेक्स्ट वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में जो आपके लिए क्वेश्चन है वो है कि हिस्ट्री का पिता कौन है, मतलब who is the father of history, इतिहास का पिता कौन है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। और इसका आंसर आपको नेक्स्ट, मतलब इस वीडियो में देना है, नेक्स्ट वीडियो में आपका आंसर मिल जाएगा। तो साथियों, अभी कुछ बड़ी खबरें आ रही हैं, आपको बता देता हूं। सबसे पहले जो केंद्र सरकार है, दिल्ली के अंदर जो स्कूल हैं उन पर सख्त हो गई हैं, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि दिल्ली के अंदर जो स्कूल है, काफी स्कूलों में टीचर्स अवेलेबल नहीं है। इसके बाद स्कूलों में गार्ड की फैसिलिटी नहीं है, काफी स्कूलों में पानी की अच्छे से व्यवस्था नहीं है, काफी स्कूलों में, मतलब ये समझ सकते हैं आप कि स्कूलों में अभी पूरी तरह सुविधाएं उपलब्ध नहीं है। और ये सारी चीजें आप देख पा रहे हैं राजधानी के अंदर। तो केंद्र सरकार जो दिल्ली में स्कूल है उन पर काफी सख्त हो गई हैं। उन्होंने ऑर्डर दिया है कि जल्दी से जल्दी इनकी कंडीशन सुधारी जाए। और साथियों, अगर ये होता है तो नी-, जो न्यू रिक्रूटमेंट है आपको देखने को मिलेंगी। और कल कुछ साथियों के क्वेश्चन भी आ रहे थे कि न्यू रिक्रूटमेंट कैसे आ सकती है अभी। जैसा कि आप जानते हैं कि आचार संहिता लग गई है, आपको पता होगा बिल्कुल, आचार संहिता लग गई है, तो न्यू रिक्रूटमेंट कैसे आ सकती है। तो साथियों, न्यू जो रिक्रूटमेंट होंगी वो इलेक्शन के बाद आपको देखने को मिलेंगी। और ऐसा नहीं है कोई भी प्रोसेस होती है उसमें फिर भी टाइम लगता है। अभी लगभग दो महीने के बाद इलेक्शन होंगे और उसके बाद इलेक्शन के बाद लगभग एक दो महीने का और टाइम लग के, तो ये मान के चलो आपकी चार पांच महीने के बाद आपको न्यू वैकेंसी जरूर देखने को मिलेंगी। तो आप पहले ही अपनी प्रिपरेशन अच्छे से बना के रखें। इसके बाद एक और न्यू खबर है आपके लिए कि जो हरियाणा है, हरियाणा के अंदर जो ग्राम पंचायतें हैं, जो ग्राम पंचायत हैं, वो स्कूल में बच्चे किस लेवल से पढ़ रहे हैं उनकी रिपोर्ट टीचर से लेगी। ये न्यू खबर है, न्यू अपडेट है। तो साथियों, ये एक अच्छी खबर आप बोल सकते हैं। जिस तरह से हरियाणा के अंदर भी जो एजुकेशन लेवल है गवर्नमेंट स्कूल्स में वो गिरता जा रहा है।
तो उसके जिम्मेदार कौन है? तो ग्राम पंचायत अब उनकी रिपोर्ट लेंगी। लेकिन होता है क्या है कि ये चीज़ें सिर्फ लिखित में होती है, वैसे कोई कार्रवाई नहीं की जाती। लेकिन अगर ये कार्रवाई होती है तो एजुकेशन सिस्टम काफ़ी हद तक सुधारा जा सकता है। तो साथियों, ये अभी अपडेट है आपके लिए। इसके बाद कुछ और अपडेट्स हैं। कल एक साथी ने मुझे एडवाइस दी और मैं वो आवाज़, आपकी जो आवाज़ है वो लोगों तक पहुंचाना चाहता हूं। कल उन्होंने कहा कि गेस्ट टीचर्स हैं जो, क्योंकि गवर्नमेंट बिल्कुल सोच रही है कि अगर बाईस हज़ार गेस्ट टीचर्स, चौबीस हज़ार गेस्ट टीचर्स हैं, अगर इनको हटाया गया तो दिल्ली के अंदर टीचर्स की कमी पड़ जाएगी। लेकिन उन साथी ने जो मुझे एडवाइस दी, क्या आप भी उससे सहमत है? जरूर बताएं। उन्होंने क्या कहा कि जो Mcd prt का जो एग्जाम हुआ है, अगर जिन कैंडिडेट्स ने कंडीशन पूरी करी है उन कैंडिडेट्स को आप ले लो, वो क्वालिफाइड हैं, वो उनसे तो अच्छे हैं, ऐसा उनका मानना है। ये मेरा विचार नहीं है, आप अपने विचार जरूर बताएं। तो साथियों, उनकी डिमांड यह है कि जो Mcd prt में कैंडिडेट्स जो पास हुए हैं, कंडीशन पूरी करी है, उन कैंडिडेट्स को आप ले सकते हो और वो टीचर्स जरूर गेस्ट टीचर के रूप में भी काम करेंगे जब तक आपको टीचर्स नहीं मिलते हैं या जब तक आप रिक्रूटमेंट नहीं निकालते हैं। तो साथियों, अगर आप उन साथी की बात से सहमत हैं तो जरूर बताएं और ज़्यादा अपडेट के लिए आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो साथियों, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।